नमसकार दोस्तो, कैसे हो आप सब Homemaking with the Russian Channel पर आप सब का ढहुत बहुत स्वागत है देखी दोस्तों कर्भी के special लड़ू और यह है धनीय के लड़ू इन्हें बनाना बहुत ही असान है और यह हमारी आँखों और पेट के लिए बहुत ही फाइदे मन दोते हैं तो चलिए शुरू करते हैं, आज की असान सी रेसिपी, धरिया के लड़ू बनाने के लिए दोस्तों मैंने च्यार इंग्रेडियंट्स लिए हैं, बहुत ही असान रेसिपी है, पहला मैंने लिया है काय का देसी घी, हाँ दोस्तों गाय का जो घी होता है, वो आखों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, और एक कटोरी मैंने आटा लिया है, आटा हलका सा मोटा होना चाहिए, तबी इलडू अच्छे रहते हैं, और यह है खांड जो मैं अपनी हर मिठाई में यूज करती हैं, देसी खांड है ये, इसके साथ ही मैंने लिया है एक कटोरी धनिया करते हैं, वो यूज कर सकते हैं, नहीं इच्छा है तो मत लिजिए, और दोस्तों इसके साथ ही अगर आप इनको और भी जा雜ादा टेश्टी बनाना चाहते हैं तो मावा यूज कर सकते हैं, और मिल्क पाउडर भी यूज कर सकते हैं, लेकिन उससे क्या होता है कि अगर हम मावा डालते हैं तो self life in लड़ों की कम हो जाती है मुझे यहां थोड़े से जादे दिन रखने हैं इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ आपकी इच्छा तो आप डाल ले मैंने एक कड़ाई को गयास पर रख दिया है और इसमें डाल दिया है देशी घी अब इसको हलका सा चाहिए और इसको आपने इसी तरीके से चलाते रहना है क्योंकि जैसे हम आटे का हल्वा बनाते हैं दोस्तों बिल्कुल सेम उसी तरीके से और जब यह पकने लगेगा तो देखी इसकी जो कंसिस्टेंसी है वह तो थोड़ी सी लिक्विडी सी हो जाएगी यह घी छोड़न होने लगता है इसका कलर भी ब्राउन होने लगता है और तीसरा इसकी जो खुस्बू है उससे भी हमें पता चल जाता है कि हमारा आटा है वह भून गया है और अब यह रैड़ी है इसमें आप धनिया पाउटर डाल सकते हैं जिस स्टेज पे आप आटे का हल्वा बना कि उस से हमारा धनिया पाउटर जो है वह भून जाएगा ज्यादा हमें रोष्ट कलने की भूनने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि इसको ऐसे ही खाते हैं और यह पेट के लिए बहुत अच्छा रहता है इन लड़ों से ना जो हमारी किसी किसी को जो अफारा रहता है वह ठंडा होने के पहुंच जाए और हलका सा गुनगुना रह जाए तब हम खांड करेंगे क्योंकि अगर हमने अभी एड़ करती ना तो खांड है जो वह पानी छोड़ती है और इससे हमारे लड़ों खराब हो जाएंगे तो खांड को अभी नहीं डालेंगे यह देखिए दो खांड हो चीनी हो जो भी हो लेकिन उसमें अपनी इच्छा भी है आपकी कम मिठा पसंद करते हैं तो कम डालें ज्यादा करते हैं ज्यादा डालें आपको पसंद हो वह आप डाल सकते हैं दोस्तों और मैं नहीं डाल दिये हैं थोड़े से और इसके साथ ही मैं इसमें थोड लडू बना लेना है ऐसे लडू तयार होते हैं जो हमारे पेट के लिए बहुत अच्छे हैं इनका टेस्ट भी काफी अच्छा है और बनाने में तो आपने देखी लिया बहुत यह आसान है इस तरीके से आप लडू बांध ले और यह बहुत असानी से बन जाते हैं इसकी तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजेगा शेर कर दीजेगा थेंक्यू दोस्तों